हमारे चिनल को सब्स्राइब बटन दबा कर अभी सब्स्राइब कर ले हैं और सब्स्राइब बटन दबाने के बाल बटन के बाजू में एक घंटी दिखेगी उसे भी दवा देना नहीं तो हमारे important वीडियो आपको नहीं दिखेंगे और ये एक डम प्री है जितने चमतकारी हैं भगवान शिव उससे कहीं ज़्यादा चमतकारी हैं दुनिया भर के शिव मंदिर या शिवाले भगवान शिव की चमतकारिक मंदिरों का जब भी जिक्र होता है जारकन के रामगर के शिव मंदिर का नाम जरूर आता है तूटी जरना मंदिर के नाम से मशूर इस मंदिर की खास बात यह है कि यहां भगवान शंकर के शिवलिंग पर जला अभिशेक साल के बारा महीने और चोविस घंटे होता है और यहां अभिशेक कोई और नहीं स्वयमा गंगा करती है यह पूजा सग्यों से चली आ रही है ऐसी माननेता है कि इस जगा का उल्लेख पुराणों में भी मिलता है भक्तों की आस्ता है कि यहां पर मांगी गई हर मुराद पुरी होती है तो स्वागत है आपका आपके अपने चैनल आस्तिक इस्पिचुल सीक्रेट्स में जारकंट के रामगर जिले में एक ऐसा रहस्त मई शीव मंदिर है जिसके बारे में जानने के बाद हर शर्दालू इस मंदिर में एक बार जरूर जाना चाहता है और भगवान के दर्शन की इच्छा जरूर रखता है यूँ तो भगवान शीव को लेकर कई पुरानिक कताय प्रशलित है लेकिन यहाँ आज भी भगवान के चमतकार लोगों को साफ नजर आते हैं तो दोस्तों आई ये सबसे पहले बताते हैं आपको इस मंदिर का इतिहास इस मंदिर का इतिहास 1925 से जुड़ा हुआ है और माना जाता है कि तब अंग्रेज इस इलाके से रेलवी लाइन बिछाने का काम कर रहे थे पानी के लिए खुदाई के दोरान उन्हें जमीन के अंदर कुछ गुम्बद नुमा चीज दिखाई पड़ी अंग्रेजों ने इस बात को जानने के लिए पूरी खुदाई करवाई और अंत में ये मंदिर पूरी तरह से नजर आया मंदिर के अंदर भगवान भोले का शिवलिंग मिला और उसके ठीक उपर मा गंगा की सफेद रंग की प्रतिमा मिली अपने आप शिवलिंग पर गिर रहे जल को देखकर एक बार अंग्रेज भी आशर चकित हो गए थे उस समय जब इस मंदिर के जानकरी दूसरे अंग्रेजों को हुई और उन्होंने यहां होने वाले चमदकार को अपनी आखों से देखा तो उनकी आखे फटी की फटी रह गई ऐसे में भगवान के प्रति लोगों की आस्था और मजबूत हो जाती है यही वज़ा है कि इस मंदिर की कहानी दूर दूर तक प्रसलित हो गई है और दिनों दिन इस मंदिर में आने वाले शद्धालों की भीड परती जा रही है रामगण में इस्थित इस शिव मंदिर को प्राचीन मंदिर टूटी जरना के नाम से जानते हैं मंदिर में मौजूद शिवलिंग पर अपने आप 24 घंटे जलाभिशेक होता रहता है खास बात तो यह है कि यह जलाभिशेक कोई और नहीं बलकि खुद मागंगा स्वेव अपनी हतेली से करती हैं माना जाता है कि इस जलाभिशेक की जानकारी पुराणों में भी मिलती है दर असल शिवलिंग के उपर मागंगा की एक प्रतिमा इस्थापित है जिनकी नाभी से अपने याप पानी की धारा उनकी हतेलियों से हुती हुई शिवलिंग पर गिरती है पर आज भी यह रहस्त बना हुआ है कि आखिर इस पानी का स्तरोथ कहा है इस शिवलिंक के दर्शन के लिए दूर दूर से लोग पहुँचते हैं और भगवान शिव की पूजा अर्चना करते हैं अब हम आपको बताएंगे इस मंदिर से जुड़ी एक और हैरान कर देने वाली लेकिन सची घटना दोस्तों यहां लगाए गए दो हैंड़ पम भी रहस्तियों से घिरे हुए हैं यहां लोगों को पानी के लिए हैंड़ पम चलाने की जरूत नहीं पड़ती बलकि इस में से अपने आप हमेशा पानी नीचे गिरता रहता है वहीं मंदिर के पास से ही एक नदी गुजरती है जो सूखी हुई है लेकिन भीशन गर्मी में भी इन हैंड़ पम से पानी लगातार निकलता रहता है जबकि इस मंदिर के आसपास के शेतर के हेंटपंस के साथ ऐसा नहीं है वहाँ आपको हेंटपंप चलाना पड़ता है दोस्तों, लोग दूर दूर से यहाँ पूजा करने आते हैं और साल भर मंदिर में शद्धालू का ताता लगा रहता है शद्धालू का मानना है कि तूटी जरना मंदिर में जो कोई भगवान के इस अद्बुत रूप के दर्शन कर लेता है उसकी मुराद पूरी हो जाती है भगद शिवलिंग पर गिरने वाले जल को प्रसाथ की रूप में ग्रहन करते हैं और इसे अपने घर ले जाकर रख लेते हैं इसे ग्रहन करने के साथ ही मन शांत हो जाता है और दुखों से लड़ने की ताकत मिल जाती है तो दोस्तों यह था देवादी देव महादेव के अनेको अनेक चमतकारिक मंदिरों में से एक मंदिर अब हम आपको बताते हैं कि कैसे पहुँचा जाए यहाँ पर तूटी जरना मंदिर जाने के लिए साल का कोई सा भी समय चुना जा सकता है सबसे पहले बात करते हैं हवाई मार्ग की यानि की बाई एर रामगड से लगबग 31 किलोमेटर की दूरी पर राची एरपोर्ट है राची तक हवाई मार्ग की साहता से पहुचा जा सकता है राची तक हवाई मार्ग की साहता से पहुचकर महा से रामगड रेल या बस की साहता से पहुचा जा सकता है रामगड पहुँचने के बाद नीजी गाड़ी करके मंदिर पहुँच सकते हैं बात करते हैं रेल मार्ग यानि की बाई ट्रेन देश की लगबग सभी बड़े शेरों से रामगड के लिए नियमित रेल गाड़ियां चलती हैं जिन से रामगड तक आकर वहां से नीजी साधन करके तूटी जरना मंदिर पहुचा जा सकता है और अगर आप सड़क मार्ग से आना चाते हैं यानि की बाई रोड तो रामगड इस तिर तूटी जरना मंदिर पहुचने के लिए बाई रोड भी आया जा सकता है देश के लगबग सभी बड़े शहरों से रामगड के लिए बस चलती है आपको यह वीडियो कैसा लगा? हमें कमेंट करके जरूर बताएं और हर हर महादेव लिखना ना भूले हमसे वाटसेप पर जुड़ने के लिए नीचे दिये गए नमबर पर मिस्कॉल करें हमारे अन्य रोचक वीडियो देखने के लिए इस समय आपकी स्क्रीन पर दिखाए जारे वीडियो पर अभी क्लिक करें हर हर महादेव